फाइनली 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 दोस्तों Thor Love and Thunder का ट्रेलर रिलीज हो चुका है। इस ट्रेलर में क्या सब हो रहा है, चलिए हम जानने का कोशिश करते हैं। ये एक गार्डन का सीन दिखाया गया है जिसमें थोर बच्चा से लेकर जवानी से लेकर और अब तक का सीन इसमें दिखाया गया है। ओके, आगे ये सीन जो है ये किसी बैटल का है जिसमें कि लड़ाई हुआ होगा और वही सीन इसमें दिखाया गया है। एंड इस सीन में थोर अपने स्टॉर्म ब्रेकर को मिट्टी में गाड़ता है ताकि अपना जो इसका जो स्टॉर्म ब्रेकर है वो बड़ा हो सके। और फिर ये जगह है आत्मज्ञान का जगह है जहाँ पर सारे देवता बैठ के अपना ज्ञान अर्जन करते हैं और ये भी पता लगाता है कि आखिर ये कौन है, असल में ये कौन है, इस बात का पता ये यहाँ पर बैठ कर लगाता है। और फिर आगे सीन में हम देखते हैं कि थोर इन्फिनिटी वॉर की वजह से सदमे में चला जाता है और एंड गेम में आखिरकार वो थैनोस के किए कर्मों को वापस से ठीक कर देता है, तो, लेकिन उसका पेट जो है वो निकला हुआ ही रहता है। तो Thor Love and Thunder में हम देखेंगे कि थोर कितना मेहनत करता है और मेहनत करके अपने पेट को ये कम करता है। और अगले ही सीन में स्टार लॉर्ड को स्टार लॉर्ड के ये कपड़े को पहन के पूरा फिट बॉडी को दिखाता है और ये किसी वॉर का सीन होता है। और जो और जो आ, ये मैंटिस है, मैंटिस के हाथ में, जो कि मैंटिस सबसे शांत स्वभाव वाली कैरेक्टर है, मैंने इसका शॉर्ट भी बनाया था, लेकिन इसमें हम देख रहे हैं कि मैंटिस के हाथ में गन है और अगले ही सीन में हम देखते हैं कि मैंटिस के हाथ में तलवार है। ओके, और थोर ने जो अपना वो पौधा यानी कि स्टॉर्म ब्रेकर वाला जड़ को ज़मीन में डाला था उसे उखाड़ लेता है और शायद वो बड़ा हो गया है और उसे लेकर वॉर में चला जाता है। और अगले सीन में एंड गेम में जो Thor guardian of the Galaxy के टीम के साथ मिलकर जा रहा था कहीं शिप पर, तो गार्डियन ऑफ द गैलेक्सी का टीम स्टार लॉर्ड सहित वो सारे आते हैं और इसके जो प्लेस हैं इसके जगह पर शायद इसको ड्रॉप करके ये वापस से किसी दूसरे गैलेक्सी में चले जाते हैं, शायद मे भी हो सकता है।
और यहाँ पर अगले सीन में थोर और कॉर्ग दोनों को दिखाया गया है। ये मूवी हम लोग को जुलाई में रिलीज हो जाएगा। कब होगा ये अभी फाइनल अनाउंस नहीं हुआ है। और ये जो सीन है ये हमारा अर्थ का सीन है। अर्थ में ये दो बकरे पर बैठ के अपना थोर नाव में बकरे पे बैठ के ये शायद जीसस के पास जा रहा है। ये सीन कहाँ का है भाई? ये शायद चाइल्डहुड मेमोरी दिखा रहा है, क्या है पता नहीं। ये कहाँ का है ये सीन मुझे पता नहीं है। और ये लड़की कौन है ये भी नहीं पता। ये स्टॉर्म ब्रेकर से शायद बायफ्रॉस्ट वाला कोई जादू निकल रहा है। आ, शायद एसगार्ड का ये जादू है। और अगले सीन में ये आ, जीसस जीसस को दिखाया गया है। एक इलेक्ट्रिक मतलब आ, <clears throat> वो फ्लैश रनर का जैसा सिंबल होता है ना, वही सिंबल वाला मैजिकल कोई पावर लेकर। और थोर किसी जानवर से लड़ाई करता है। ये जानवर कौन है इसके बारे में भी कोई आइडिया नहीं है। ये धरती पर ही रहकर नया एसगार्ड बनाता है। एसगार्ड के लोग कैसे रहते हैं, क्या करते हैं, इस सब को देखने के लिए यहाँ पर टूरिस्ट बस का व्यवस्था किया गया है। यहाँ पर बैठकर टूरिस्ट अपना घूम कर देख सकता है। अगले सीन में दिखाया गया है कि आ, सरकार जो है, सरकार का इस पर नज़र होता है कि एसगार्डियन आके इसके अर्थ पर रह रहा है, इससे कोई ख़तरा तो नहीं। तो इसी में ये जो है वल हैरीन, ऐसे क्या नाम है इसका, नाम दिमाग से निकल गया है। तो ये है, ये क्योंकि एसगार्ड की रानी है तो ये भी स्वाभाविक रूप से यहाँ पर हो गई ही। अगले भी सीन में भी आ, थोर और जीसस, थोर जीसस के पास जा रहा है, कोई काम होगा, कोई ज़रूरत पड़ गया होगा। और इस सीन में दिखाया गया कि थोर का जो स्ट्रॉम ब्रेकर था, सॉरी थोर का जो आ, हैमर था म्यूनियर, वो हेला तोड़ दी थी। और एंड गेम में जब ये लाया भी था तो इसे फिर से वापस उसी जगह पर रख दिया था। लेकिन इस सीन में हम देख रहे हैं कि स्टॉर्म सॉरी म्यूनियर को कोई उठाती है और थोर उसे आश्चर्य से देखता है। एक्चुअली में म्यूनियर को कोई और नहीं बल्कि जेन फोस्टर उठाती है। और इसके अंदर भी शायद सारे के सारे थोर वाली एबिलिटी आ जाते हैं, जैसे कि कैप्टन अमेरिका के पास। और थोर माइटी अवतार का ये फर्स्ट लुक है।
तो फाइनली बड़े इंतज़ार के बाद ये ट्रेलर आखिरकार रिलीज हुआ है। इसका बहुत बेसब्री से हम लोग इंतज़ार कर रहे थे। तो ये मूवी कैसा होने वाला है, इस मूवी में कितना मज़ा आएगा। ट्रेलर तो अभी खैर छोटा एक ट्रेलर रिलीज़ किया गया है, वन मिनट ट्वेंटी नाइन सेकेंड का। खैर चलिए देखते हैं और अपनी राय आप जो भी देना चाहते हैं, जो भी गलती मिस्टेक छूटा हुआ है वो आप हमें कमेंट में बताएं, उसे मैं ज़रूर पढ़ूंगा, ठीक है। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए। Thank you.